प्याव एक खूबसूरत एहसास वो एहसास जो हमेशा हमारे पास होता है धजरूर उससे देखने की है आँआ दजरू से नहीं दिल से दिल जो हमारा होता है धड़ता तो है पहर नाम किसी और का ही लेता है कोई ऐसास जिसके पास आते ही जो जोर उसे धड़तने लगता है जब वो हमारा हाथ अपने हाथ में लेते है तो लगता है जैसे हमारी सासों के साथ साथ ये वक्त भी थमसा गया है पर ये वक्त बड़ा कम वक्त होता है जो दिल को अच्छा लगे उसे को हमसे दूर करता है अब एक बात बताओं आज में अलग हुए पुरे तीन साल पाँच महीने छे दिन हो चुके हैं कभी ऐसा लगा ही नहीं कि हम साथ में हूँ वो गलाब जो उनने मुझे तब दिया था जब हम पहली बार मिले थे आज भी मेरी किताब में उसी तरह महकता है मनका दिया ये लाल दुपटा जब भी ओड़ती हूँ जैसे हवाय मुझे छूने का पहाना धूनती है बिलकुल अनकी तरह हाँ हाँ कहलो हमें दिवान फर प्यार तो ऐसा ही होता है ना चाहते हुए भी है किसी को होता है और जब होता है तो बेश्मार बेहिसाब होता है और क्यों ना हो अखरी प्यारी तरह जनाव जो जितीगी में रंग भार देता है वो रंग जो देखता सफेद है पर होता काफी गहरा है इतना गहरा कि उसमें डूपकर इंसाद मार नहीं ली सकता है पर प्यान केना नहीं हो जाता है ये कलोता ऐसा दर्ध है जो बेहत खुबसूरत होता है चहरे पर मिस्कान भले हैं पर ये दिल रोता है अब आप मानू या ना मानू फर प्यान तो ऐसा ही होता है कर दो जाता है कर दो जाता है